डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम exercise 6.2 का solution करेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने exercise 6.1 और उसकी इंट्रोडक्शन को समझ लिया था। तो इस एक्सरसाइज में जो हमारा कंसेप्ट यूज होने वाला है exercise 6.2 में, वो है ये exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior opposite angles. ये वाला कंसेप्ट हम यूज करने वाले हैं इस एक्सरसाइज में। मीनिंग क्या है कि हमारे पास जो triangle गिवन होगी, फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये triangle गिवन है, ये इस triangle की इन थ्री साइड से ए, बी और सी कोई भी साइड इंक्रीज हो, मान लीजिए ये साइड इंक्रीज है ये वाली, तो यहाँ जो एंगल बनेगा ये एंगल, मान लीजिए ये एंगल है, अब यहाँ जो एंगल है इसके इंटीरियर में जो गिवन है स्टेटमेंट, इसके अकॉर्डिंग समझिए आप कि एक्सटीरियर जो एंगल होगा, ये बाहर एंगल बना है, इनको नेम कर लेते हैं, यहाँ एंगल वन, टू और ये एंगल क्या है थ्री है। अब देखिए इसके अकॉर्डिंग क्या है कि exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior, क्या कहा उन्होंने, sum of its interior opposite angles. तो इंटीरियर में अपोजिट एंगल कौन से हैं, एंगल वन और टू, ये इंटीरियर में है और इसके अपोजिट हैं, तो इन दोनों एंगल का सम, तो यहां से हमें क्या रूल मिलेगा कि जो एंगल थ्री है वो किसके इक्वल है, एंगल वन प्लस एंगल टू। ये रूल हमें यहां से मिल गया स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। ये इसमें गिवन था कि जो एक्सटीरियर एंगल है वो अपोजिट टू एंगल्स जो इंटीरियर में है उन दोनों सम के इक्वल है। इसको आप ये लिख लीजिए angle three equal to one plus two, या ये लिख सकते हैं angle one plus angle two equal to angle three. बात एक ही है क्योंकि इसमें कौन सा यूज हो रहा है, साइन इक्वालिटी का। अगर यही triangle हमारे पास कुछ इस टाइप से हो कि triangle तो यही है और इसकी अब ये वाली साइड इंक्रीज कर दी जाए, ये साइड इंक्रीज हो तो यहाँ एंगल बन जाएगा और इसके अपोजिट ये एंगल आ जाएंगे दो। यहाँ एंगल मान लीजिए वन है, टू है, थ्री है ये। तो अब भी हमारे पास क्या रूल आएगा, देखिए अब साइड कोई सी भी इंक्रीज हो, अगर जो एंगल बाहर की तरफ बना है, एक्सटीरियर में बना है, उसके अपोजिट जो साइड पे दो एंगल बने होंगे उन दोनों एंगल के सम के इक्वल होगा। मीनिंग ये है, बस ये आपको कंसेप्ट समझना है यहाँ से कि एंगल थ्री क्या है, एंगल टू और वन का सम है। तो इसके अकॉर्डिंग ही हम एक्सरसाइज को सोल्व करेंगे। आप समझ गए होंगे मेन तो सिर्फ हमारे पास जो रूल यहाँ से होगा वो क्या होगा, एक्सटीरियर जो एंगल है वो किसके इक्वल होगा, sum of opposite interior angles के। ये इस लाइन का मीनिंग था और मैंने आपको ये समझा दिया दो एग्जांपल से। साइड जैसी ये है triangle, अगर इसकी ये वाली साइड इंक्रीज कर दी जाए तो हम कौन से लेंगे, ये दो एंगल लेके चलेंगे, इन दोनों एंगल का सम इस एंगल के इक्वल होगा। तो ये कंसेप्ट हमारा यूज होने वाला है exercise 6.2 में। अब स्टार्ट करते हैं exercise 6.2 का solution.
अब exercise 6.2 के क्वेश्चन 1 की स्टेटमेंट हमें गिवन है, find the value of unknown exterior angle x in the following diagrams. अब ये डायग्राम्स हमें गिवन है इसमें, और इनका हमें क्या करना है कि जो अननोन वैल्यू है एक्स एंगल है उसकी वैल्यू को हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अब आप देखिए यहाँ एंगल एक्स, इसमें वैल्यू को फाइंड आउट करना है फर्स्ट पार्ट में। अभी मैंने आपको समझाया है कि एक्सटीरियर जो एंगल होगा वो क्या होगा, उसके अपोजिट जो इंटीरियर में दो एंगल हैं उनके सम के इक्वल। तो वही इसी का यूज हम करेंगे। देखिए आप स्टेट, ये हमें डायग्राम गिवन है इसका, तो इसके अकॉर्डिंग जो फर्स्ट पार्ट हमारा है उसका सोल्यूशन, ये वाला जो रूल मैंने ऊपर लिखा है इसमें exterior angle equal to sum of opposite interior angle, ये आप हर एक पार्ट के साथ लिखोगे। जैसे जैसे आप जैसे फर्स्ट पार्ट सेकंड में मैं तो ऐसे कराऊंगा, आपको हर एक पार्ट के साथ इस लाइन को लिखना है ताकि आपको ये याद रह जाए लाइन कि हम यूज क्या कर रहे हैं। अब देखिए आप डायग्राम के अकॉर्डिंग जो एक्सटीरियर एंगल है वो कौन सा है हमारा, एक्स है, और जो इंटीरियर टू एंगल्स हैं वो कौन से हैं, 50 और 70। तो 50 डिग्री प्लस 70 डिग्री, इन दोनों का सम कीजिए तो आंसर कितना आ जाता है 120 डिग्री, और यही हमारा क्या है आंसर है फर्स्ट पार्ट का। अब सेकंड पार्ट देखिए आप, पार्ट सेकंड में हमें एंगल कौन सा गिवन है एक्सटीरियर में, देखिए एक्स एंगल गिवन है और उसके अपोजिट टू एंगल कौन से हैं, 65 और 45। अब हम यही कर रहे हैं इनका सम, एक्सटीरियर एंगल ये क्या है एक्स है और सम किनका करना है अपोजिट टू एंगल्स का जो इंटीरियर में है, 65 प्लस 45 डिग्री। तो यहां से इनको जब हम ऐड करते हैं तो हमारे पास आंसर आ जाता है यहां से 110 डिग्री। ये फर्स्ट सेकंड पार्ट हो गया हमारा। अब थर्ड पार्ट की देखिए आप, थर्ड पार्ट में हमें जो वैल्यूज गिवन है वो क्या है, एक्स की वैल्यू को तो फाइंड आउट करना है हमें, और जो यहाँ पर वैल्यू है आपकी है वो क्या है, इंटीरियर में टू, टू एंगल्स आपको गिवन है, 40 और 30 degree, 40 degree plus 30 degree, 40 plus 30 ये कितना हो जाएगा 70 डिग्री। ये हमारा थर्ड पार्ट का आंसर है। अब फोर्थ पार्ट है, फोर्थ पार्ट में देखिए आप डायग्राम में हमें गिवन है एंगल एक्स एक्सटीरियर पे है और उसके अपोजिट टू इंटीरियर एंगल कौन से हैं, 60 डिग्री और 60 डिग्री, ये एंगल हमें गिवन है। तो फोर्थ पार्ट में देखिए आप यहाँ पर एक्स की वैल्यू आ जाएगी 60 डिग्री प्लस 60 डिग्री, तो 60 को 60 में ऐड करते हैं तो आंसर आ जाता है 120 डिग्री यहाँ पर। और नेक्स्ट देखिए आप पार्ट हमें गिवन है फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट में भी हमें एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करना है और इसके टू अपोजिट एंगल कौन से हैं इंटीरियर में, 50 डिग्री और 50 डिग्री। तो फिफ्थ पार्ट का आंसर क्या होगा आपका, x equal to 50 degree plus 50 degree, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो आंसर आ जाएगा आपका यहाँ पर 100 डिग्री। लास्ट पार्ट है हमारा क्वेश्चन 1 का, वो उसमें गिवन है हमें एंगल एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करना है और इंटीरियर में दो एंगल आपको गिवन है इसके अपोजिट में, उन दोनों का सम हमें करना है बस। तो सिक्स पार्ट में देखिए आप यहाँ पर आ जाएगा x equal to 60 degree plus 30 degree और ये वैल्यू क्या आ गई आपकी 90 डिग्री। तो हमने इस क्वेश्चन में यूज क्या किया है, exterior angle equal to sum of opposite interior angles, ये फॉर्मूला हमने यूज किया है और उसके अकॉर्डिंग हमने इसके सिक्स पार्ट को सोल्व किया। तो ये हमारा सोल्यूशन था क्वेश्चन 1 का।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन की स्टेटमेंट है find the value of unknown interior angle x in the following figure. अब ये देखिए कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन में हमें एक्स था वो था एक्सटीरियर पर, और सेकंड क्वेश्चन में हमें गिवन है वो किसमें, इंटीरियर में। कंसेप्ट हम सेम यूज करेंगे। हमें देखिए वैल्यू को फाइंड आउट करना है एक्स की। triangle के अकॉर्डिंग आपको दो एंगल तो इंटीरियर में गिवन है और एक एंगल हमें गिवन कहां पर है, एक्सटीरियर पर। तो सेम कंसेप्ट हम यूज करेंगे जैसे क्वेश्चन वन में हमने किया था। फॉर्मूला क्या था हमारा, एक्सटीरियर जो एंगल है वो किसके इक्वल था, sum of opposite interior angle के। ये था हमारे पास sum of the two opposite interior angle के, उन सम के इक्वल था। तो अब आप देखिए कि इसी के अकॉर्डिंग हम यूज करेंगे ये फॉर्मूला और वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे एक्स की। कैसे, देखिए आप इक्वालिटी का साइन है, लेफ्ट हैंड को राइट हैंड के इक्वल लिखो या राइट हैंड को लेफ्ट हैंड के इक्वल लिखो, फर्क उससे कुछ नहीं होगा। तो आप देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें गिवन है कि एक्स और 50 डिग्री और बाहर क्या है हमारे पास एक्सटीरियर एंगल 115 का। तो हम क्या करते हैं कि opposite sum of the opposite interior angles का वो सम कर लेते हैं। सम कैसे राइट करते हैं हम, x प्लस फिफ्टी डिग्री और इक्वालिटी में क्या आ जाएगा आपके पास 115। ये एक्सटीरियर एंगल हमारे पास है। तो यहां से हमें x की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। अब आप ये देखिए आपने फोर्थ चैप्टर में लीनियर इक्वेशन को सोल्व किया है, वहां से आपको वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करनी। अगर आपने वो नहीं देखा तो चैनल पर देख सकते हो आप उसको फोर्थ चैप्टर में भी। तो यहां से हम वैल्यू को जब चेंज करते हैं लेफ्ट टू राइट में तो उसका साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आएगी आपके पास 115, जो 50 का साइन प्लस का तो वो चेंज हो जाएगा किसमें, माइनस में। अब 115 डिग्री में से 50 डिग्री को जब आप क्या करते हो, सब्ट्रैक्ट करते हो, तो आंसर आपके पास आ जाता है यहाँ पर 65 डिग्री। तो ये हमारा आंसर था फर्स्ट पार्ट का। अब सेकंड पार्ट देखिए आप, सेकंड पार्ट में भी हमें यही करना है कि जो इंटीरियर में दोनों एंगल हैं उनका सम कर लीजिए, x प्लस सेवेंटी डिग्री और इक्वालिटी में क्या है कि जो एक्सटीरियर पर एंगल है वो क्या आ जाएगा, 100 डिग्री है यहाँ पर। तो यहां से x की वैल्यू, बस आपको क्या करना है कि जो एक्सटीरियर एंगल है उसमें से ये वाला एंगल जो इंटीरियर पे एंगल है 70 डिग्री, इसको क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो यहाँ से, तो x की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर 30 डिग्री। ये हमारा सेकंड पार्ट का आंसर है। थर्ड पार्ट में देखिए आप, पार्ट थर्ड, थर्ड पार्ट में जो हमें गिवन है, देखिए इंटीरियर पे अब एंगल हमें यहाँ दिखाई नहीं दे रहा आपको एंगल। आपने 6.1 में एल्टीट्यूड का केस पढ़ा था, उसमें मैंने क्या बताया था कि ये एंगल किसका होता है, 90 डिग्री का। ये जो साइन बनता है ये कौन सा है, 90 डिग्री का। तो यहाँ जो वैल्यू हमारी है वो कौन सी है, 90 डिग्री की। तो ये वैल्यू हमारी है 90 डिग्री, यहाँ एक्स है और ये एक्सटीरियर में क्या वैल्यू गिवन है आपको 125 डिग्री। तो हम क्या करेंगे कि जो इंटीरियर पे जो एंगल्स हैं उनका सम कर लेंगे, एक्स प्लस 90 डिग्री और एक्सटीरियर एंगल को राइट कर लेते हैं। तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला हमने राइट कर लिया इसको। यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 125 डिग्री में से 90 डिग्री को क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो, तो आंसर हमारा आ जाएगा यहां से फाइव डिग्री। अब आप देखिए कि नेक्स्ट हमें गिवन है फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट की जो फिगर गिवन है उसके अकॉर्डिंग हमें इंटीरियर पे दो एंगल गिवन है, एक्स और 60 डिग्री, तो उनको तो सम करना है और इक्वालिटी में क्या लिखना है, जो एक्सटीरियर एंगल हमारा है वो कौन सा है, 120 डिग्री का। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, 60 डिग्री और ये 120 डिग्री, तो 120 डिग्री में से हम 60 डिग्री क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो आंसर हमारा आ जाएगा 60 डिग्री यहाँ पर। तो ये फोर्थ पार्ट का आंसर है। आप देखिए फिगर फिफ्थ, इसमें हमें गिवन है इंटीरियर पर एक्स और 30 डिग्री और एक्सटीरियर पर वैल्यू हमारी कौन सी है, 80 डिग्री। तो इसी को हम राइट करते हैं फिफ्थ पार्ट में एक्स प्लस 30 डिग्री और इक्वालिटी में क्या है, 80 डिग्री यहाँ से। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, 80 डिग्री माइनस 30 डिग्री, आंसर आ जाएगा हमारा 50 डिग्री में। तो ये फिफ्थ पार्ट था। अब लास्ट पार्ट है हमारा सिक्स्थ पार्ट। सिक्स्थ पार्ट में देखिए आप, सिक्स्थ पार्ट में हमें जो एंगल फाइंड आउट करना है एक्स और ये 35 डिग्री ये इंटीरियर में गिवन है और एक्सटीरियर में हमारे पास एंगल कौन सा है, 75 डिग्री का। तो आपको ये राइट करना है कि इंटीरियर में जो अपोजिट साइड पे एंगल्स है ना उनका सम कर लीजिए, एक्स प्लस 35 डिग्री और इक्वालिटी में जो हमारा एक्सटीरियर एंगल है वो कौन सा है, 75 डिग्री का। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाती है 75 डिग्री माइनस 35 डिग्री। जब आप 75 में से 35 को सब्ट्रैक्ट करते हो तो आंसर आ जाता है आपका 40 डिग्री। और ये हमारा लास्ट पार्ट था क्वेश्चन सेकंड का। इसके साथ हमारी exercise 6.2, ये exercise 6.2 हमारी क्या होगी, कंप्लीट कर लिया हमने इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी exercise 6.3 करेंगे, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और कमेंट करना ना भूलिएगा, जिससे।